हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माय टेक सपोर्ट चैनल फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे अप्लिकेशन के बारे में जिसकी मदश से आप अपने नौटिफिकेशन बार को काफी हद तक कस्टमाइज कर सकते हो तो फ्रेंड्स अगर आप बोर हो चुके हो अपने ओल्ड नौटिफिकेशन बार से तो फिर देखते ही इस वीडियो को लाश तक तो फ्रेंड जिस अप्लिकेशन के बारे में हम बात करने वाले हैं उस अप्लिकेशन का नेम है पौवर शेड आप चाहें तो इस अप्लिकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी से डाउनलोड कर सकते हैं तो फ़लाल हमने इसको इंस्टॉल किया हुँ, फटाफट से यहाँ पर हम इस application को उपन कर लेते हैं आप देख सकते हैं को जिस तरह से हमें इस counterface देखने को मिल जाता है, यहाँ पर यह application अभी not running में तो यहाँ पर हम not running पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ से अपनी application को running के लिए notification यहाँ से enable कर देते हैं, यहाँ से accessibility भी enable कर देते हैं तो अब यहाँ पर हमारा application running में आ चुका है और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो notification panel है वो पूरी तरह से change हो चुका है तो हमारा जो अभी तक old हमें notification बार नजर आ रहा था तो वो यहाँ पर change होके एक नए look में यहाँ पर हमें नजर आ रहा है गश्याँ अबर हम बात करें इसकर प्रैटर के फीचर्स की तो हमें एक trigger का option मिलता है तो हमें यहाँ पर यहाँ पर एक लिए पर श कॉपिशन कर सकते हैं इसके लाब है यहाँ पर हमें एक layout option मिलता है इसमें भी हमें small corner, small top, info bar, show status item, grid column, grid rows, number of header tiles वगरा यहाँ पर हमें option मिल जाते हैं इसके लाब है यहाँ पर हमें एक और भी option मिलता है जो कि extra की नाम से यहाँ पर हमें extra में भी काफी सारी चीजें मिल जाती है तो उकल मिलाक अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर हम इसको use करते हैं तो हमारा जो old वाला notification वार है वो एक नए look में हमें नजर आता है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो फ्लीज वीडियो को like share जरू करें और नई वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को subscribe भी कर सकते हैं तो मिलते हैं किसी next वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू फ्रेंट